लीजिए सुनिए मुंशी प्रेमचंद के लिखे उपन्यास, सेवा सदन के त्रेपनवें भाग को मेरी यानी समीर गोस्वामी की आवाज़ में। पंडित मदन सिंह की कई महीने तक ये दशा थी कि जो कोई उनके पास आता, उसी से सदन की बुराई करते, कपूत है, भ्रष्ट है, सौदा है, लुच्चा है, एक कानी कौड़ी तो दूँगा नहीं, भीख मांगता फिरेगा, तब आटे दाल का भाव मालूम होगा। पद्म सिंह को दानपत्र लिखाने के लिए कई बार लिखा। भामा कभी सदन की चर्चा करती तो उससे बिगड़ जाते, घर से निकल जाने की धमकी देते, कहते, जोगी हो जाऊँगा, संन्यासी हो जाऊँगा, लेकिन उस छोकरे का मुँह न देखूँगा। इसके पश्चात उनकी मानसिक अवस्था में एक परिवर्तन हुआ। उन्होंने सदन की चर्चा ही करनी छोड़ दी। यदि कोई उसकी बुराई करता तो कुछ अनमने से हो जाते। कहते, भाई, अब क्यों उसे कोसते हो? जैसा उसने किया, वैसा आप भुगतेगा। अच्छा है या बुरा, मेरे पास से तो दूर है। अपने चार पैसे कमाता है, खाता है, पड़ा है, पड़ा रहने दो। लाला बैजनाथ उनके बहुत मुँह लगे थे। एक दिन वो खबर लाए कि उमानाथ ने सदन को कई हज़ार रुपए दिए हैं। अब नदी पार मकान बना रहा है, एक बागीचा लगवा रहा है। चूना पीसने की एक कल ली है, खूब रुपया कमाता है और उड़ाता है। मदन सिंह ने झुंझला कर कहा तो क्या चाहते हो कि वो भीख मांगे, दूसरों की रोटियाँ तोड़े? उमानाथ उसे रुपया क्या देंगे? अभी एक का चंदे से ब्याह किया है, आप टके टके को मोहताज हो रहे हैं। सदन ने जो कुछ किया होगा अपनी कमाई से किया होगा। लाख बुरा हो, निकम्मा नहीं है। अभी जवान है, शौकीन है। अगर कमाता है और उड़ाता है तो किसी को क्यों बुरा लगे? तुम्हारे इस गाँव के कितने ही लौंडे हैं जो एक पैसा भी नहीं कमाते, लेकिन घर से रुपए चुराकर ले जाते हैं और चमारनों का पेट भरते हैं। सदन उनसे कहीं अच्छा है। मुंशी बैजनाथ लज्जित हो गए। कुछ काल के उपरांत मदन सिंह की मनोवृत्ति पर प्रतिक्रिया का आधिपत्य हुआ। सदन की सूरत आँखों में फिरने लगी। उसकी बातें याद आया करती। कहते, देखो तो कैसा निर्दयी है, मुझसे रूठने चला है। मानो मैं ये जगह, ज़मीन, माल, असबाब सब अपने माथे पर लाद कर ले जाऊँगा। एक बार यहाँ आते नहीं बनता, पैरों में मेहंदी रचाए बैठा है। पापी कहीं का, मुझसे घमंड करता है। कुढ़ कुढ़ कर मर जाऊँगा तो बैठा मेरे नाम को रोएगा, तब भले वहाँ दौड़ा आएगा, अभी नहीं आते बनता। अच्छा देखें तुम कहाँ भाग कर जाते हो, वहीं से चलकर तुम्हारी खबर लेता हूँ।
भोजन करके जब विश्राम करते तो भामा से सदन की बातें करने लगते। ये लौंडा लड़कपन में भी जिद्दी था। जिस वस्तु के लिए अड़ जाता था, उसे लेकर ही छोड़ता था। तुम्हें याद आता होगा एक बार मेरी पूजा की झोली के बस्ते के वास्ते कितना महना मत मचाया और उसे लेकर ही चुप हुआ। बड़ा हठी है। देखो तो उसकी कठोरता, एक पत्र भी नहीं भेजता। चुपचाप कान में तेल डाले बैठा है। मानो हम लोग मर गए हैं। भामा ये बातें सुनती और रोती। मदन सिंह के आत्माभिमान ने पुत्र प्रेम के आगे सिर झुका दिया है। इस प्रकार एक वर्ष के ऊपर हो गया। मदन सिंह बार बार सदन के पास जाने का विचार करते, पर उस विचार को कार्य रूप में न ला सकते। एक बार असबाब बंधवा चुके थे, पर थोड़ी देर पीछे उसे खुलवा दिया। एक बार स्टेशन से लौट आए। उनका हृदय मोह और अभिमान का खिलौना बना हुआ था। अब गृहस्थी के कामों में उनका जीना लगता। खेतों में समय पर पानी नहीं दिया गया और फ़सल खराब हो गई। असामियों से लगान नहीं वसूल किया गया। वो बेचारे रुपए लेकर आते, लेकिन मदन सिंह को रुपया लेकर रसीद देना भारी था। कहते, भाई अभी जाओ, फिर आना। गुड़ घर में धरा धरा पसीज गया, उसे बेचने का प्रबंध न किया। भामा कुछ कहती तो झुंझला कर कहते, चूल्हे में जाए घर और द्वार, जिसके लिए सब कुछ करता था, जब वही नहीं है तो ये गृहस्थी मेरे किस काम की है? अब उन्हें ज्ञात हुआ कि मेरा सारा जीवन, सारी धर्मनिष्ठा, सारी कर्मशीलता, सारा आनंद केवल एक आधार पर अवलंबित था और वो आधार सदन का था। इधर कई दिनों से पद्म सिंह भी नहीं आए थे। एक बड़ा कार्य संपादन करने के उपरांत चित्त पर जो शिथिलता छा जाती है, वही अवस्था उनकी हो रही थी। मदन सिंह उनके पास भी पत्र न भेजते थे। हाँ, उनके पत्र आते तो बड़े शौक से पढ़ते, लेकिन सदन का कुछ समाचार न पाकर उदास हो जाते। एक दिन मदन सिंह दरवाजे पर बैठे हुए प्रेम सागर पढ़ रहे थे। कृष्ण की बाल लीला में उन्हें बच्चों का सा आनंद आ रहा था। संध्या हो गई थी, अक्षर सूझना पड़ते थे, पर उनका मन ऐसा लगा हुआ था कि उठने की इच्छा न होती थी। अकस्मात कुत्तों के भूखने ने किसी नए आदमी के गाँव में आने की सूचना दी। मदन सिंह की छाती धड़कने लगी। कहीं सदन तो नहीं आ रहा है। किताब बंद करके उठे तो पद्म सिंह को आते देखा। पद्म सिंह ने उनके चरण छुए, फिर दोनों भाइयों में बातचीत होने लगी। मदन सिंह, सब कुशल है? पद्म सिंह, जी हाँ, ईश्वर की दया है। मदन सिंह, भला उस बेईमान की भी कुछ खोज खबर मिली है? पद्म सिंह, जी हाँ, अच्छी तरह है। दसवें पाँचवें दिन मेरे यहाँ आया करता है। मैं कभी कभी हाल चाल पुछवा लेता हूँ, कोई चिंता की बात नहीं है। मदन सिंह, भला वो पापी कभी हम लोगों की भी चर्चा करता है या बिल्कुल मरा समझ लिया?
क्या यहाँ आने की कसम खाली है? क्या यहाँ हम लोग मर जाएँगे तभी आएगा? अगर उसकी यही इच्छा है तो हम लोग कहीं चले जाएँ। अपना घर द्वार ले, अपना घर संभाले। सुनता हूँ वहाँ मकान बनवा रहा है। वो तो वहाँ रहेगा और यहाँ कौन रहेगा? ये मकान किसके लिए छोड़े देता है? पद्म सिंह, जी नहीं, मकान वकान कहीं नहीं बनवाता। ये आपसे किसी ने झूठ कह दिया। हाँ, चूने की कल खड़ी कर ली है और ये भी मालूम हुआ है कि नदी पार थोड़ी सी ज़मीन भी लेना चाहता है। तो उससे कह देना, पहले आकर इस घर में आग लगा जाए, तब वहाँ जगह ज़मीन ले। पद्म सिंह, ये आप क्या कहते हैं? वो केवल आप लोगों की अप्रसन्नता के भय से नहीं आता। आज उसे मालूम हो जाए कि आपने उसे क्षमा कर दिया तो सिर के बल दौड़ा आए। मेरे पास आता है तो घंटों आप ही की बातें करता रहता है। आपकी इच्छा हो तो कल ही चला आए। मदन सिंह, नहीं तो मैं उसे बुलाता नहीं। हम उसके कौन होते हैं जो यहाँ आएगा? लेकिन यहाँ आए तो कह देना, जरा पीठ मज़बूत कर रखे। उसे देखते ही मेरे सिर पर शैतान सवार हो जाएगा और मैं डंडा लेकर पिल पड़ूँगा। मूर्ख मुझसे रूठने चला है। तब नहीं रूठा था जब पूजा के समय पोथी पर राल टपकाता था, खाने की थाली के पास पेशाब करता था। उसके मारे कपड़े साफ़ न रहने पाते थे, उजले कपड़ों को तरस के रह जाता था। मुझे साफ़ कपड़े पहने देखता था तो बदन से धूल मिट्टी लपेटे आकर सिर पर सवार हो जाता। तब क्यों नहीं रूठा था? आज रूठने चला है। आपकी पाँव तो ऐसी कनेठी दूँ कि छठी का दूध याद आ जाएगा। दोनों भाई घर गए। भामा बैठी गाय को भूसा खिला रही थी और सदन की दोनों बहनें खाना पकाती थीं। भामा देवर को देखते ही खड़ी हो गई और बोली, भला तुम्हारे दर्शन तो हुए। चार पग पर रहते हो और इतना भी नहीं होता कि महीने में एक बार तो जाकर देख आए। घर वाले मरे कि जीते हैं। कहो, कुशल से तो रहे? पद्म सिंह, हाँ, सब तुम्हारा आशीर्वाद है। कहो, खाना क्या बन रहा है? मुझे इस वक्त खीर, हलवा और मलाई खिलाओ तो वो सुख संवाद सुनाऊं कि फड़क जाओ। पोता मुबारक हो। भामा के मलिन मुख पर आनंद की लालिमा छा गई और आँखों में पुतलियाँ पुष्प के समान खिल उठी। बोली, चलो घी शक्कर के मटके में डुबा दो, जितना खाते बने खाओ। मदन सिंह ने मुँह बनाकर कहा, हम्म, ये तुमने बुरी खबर सुनाई। क्या ईश्वर के दरबार में उल्टा न्याय होता है? मेरा बेटा छिन जाए और उसे बेटा मिल जाए। अब वो एक से दो हो गया, मैं उससे कैसे जीत सकूँगा? हारना पड़ा, ये मुझे अवश्य खींच ले जाएगा। मेरे तो कदम अभी से उखड़ गए। सचमुच ईश्वर के यहां बुराई करने पर भलाई होती है। उल्टी बात है कि नहीं? लेकिन अब मुझे चिंता नहीं है। सदन जहाँ चाहे जाए, ईश्वर ने हमारी सुन ली। कै दिन का हुआ है? पद्म सिंह, आज चौथा दिन है, मुझे छुट्टी नहीं मिली, नहीं तो पहले ही दिन आता। मदन सिंह, क्या हुआ? छठी तक पहुँच जाएँगे, धूमधाम से छठी मनाएँगे। बस कल चलो।
भामा फूली न समाती थी। हृदय पुलकित हो उठा था। जी चाहता था कि किसे क्या दे दूँ, क्या लुटा दूँ। जी चाहता था घर में सोहर उठे, दरवाजे पर शहनाई बजे, पड़ोसने बुलाई जाए, गाने बजाने की मंगल ध्वनि से गाँव गूंज उठे। उसे ऐसा ज्ञात हो रहा था मानो आज संसार में कोई असाधारण बात हो गई है। मानो सारा संसार संतानहीन है और एक मैं ही पुत्र पौत्रवती हूँ। एक मजदूर ने आकर कहा, भौजी एक साधु द्वार पर आए हैं। भामा ने तुरंत इतनी जिन्स भेज दी जो चार साधुओं के खाने से भी न चुकती। ज्यों ही लोग भोजन कर चुके, भामा अपनी दोनों लड़कियों के साथ ढोलक लेकर बैठ गई और आधी रात गाती रही। अभी आप सुन रहे थे मुंशी प्रेमचंद के लिखे उपन्यास, सेवा सदन के त्रेपनवें भाग को मेरी यानी समीर गोस्वामी की आवाज़ में।